Hello everyone, I am Jyoti Jha and welcome to NCERT the mind. तो आज हम लोग पढ़ेंगे class 1 hindi Arihant workbook का chapter4 patte hi patte. तो चलिए पढ़ना स्टार्ट करते हैं। तो आप भी अपना workbook निकालिए और मेरे साथ साथ बनाना स्टार्ट कीजिए, ठीक है। देखिए, पाठ आधारित प्रश्न, तो पाठ आपने लेसन पढ़ा होगा, उसी पे आधारित ये सारा जो है प्रश्न है, इसका आपको उत्तर देना है। प्रश्नों के सही विकल्प पर सही का निशान लगाइए, ठीक है। तो देखिए क्या है कि दो रंग वाले पत्ते में कौन-कौन से रंग मिले हुए थे? कौन-कौन से रंग मिले हुए थे? पीला या कत्थई, गुलाबी, नीला, हरा, लाल, सफ़ेद, हरा। अब इन सारे में कौन सा रंग मिला हुआ था? तो पीला और कत्थई रंग, ठीक है, इसमें टिक लगाएंगे। दूसरा है, एक पत्ते का डंठल कैसा था? कैसा था? टेढ़ा था, गोल था, सीधा था या चौड़ा था? कैसा था? सीधा था, तो इसमें टिक लगाएंगे। कोई पत्ता, कोई पत्ता एक तरफ से मुलायम था तो दूसरी तरफ से कैसा था? कांटेदार था, खुरदरा था या फिर छेद वाला था, मुलायम था। कैसा था? एक तरफ से मुलायम था तो दूसरी तरफ से खुरदरा था, ठीक है, तो इसमें टिक लगाएंगे। उसके बाद है सही कथन पर सही का और गलत कथन पर गलत का निशान लगाइए। दीदी ने बच्चों को गोला बनाकर बैठने को कहा था, तो क्या होगा? सही होगा, तो सही का निशान लगाएंगे इसमें। दीदी के पास एक पत्ता लाल रंग का था, सही था। किसी पत्ते में नसें साफ नहीं दिख रही थी, गलत। बच्चों को बंधनवार, बंधनवार जैसे पत्ते ढूंढने पर भी नहीं मिले, गलत, ठीक है, इसमें गलत का निशान लगाएंगे। उसके बाद है कोष्टकों में दिए गए शब्दों की सहायता से रिक्त स्थान भरिए, ठीक है। तो यानी कि यहाँ पे आपका दिया गया है, नीचे ऑप्शन है, अब इससे आपको निकाल के यहाँ पे भरना है। क्या होगा सही? सभी बच्चे डैश बनाकर बैठ गए। क्या बना के बैठ गए? गोला बनाकर बैठ गए, इसमें गोला लिखना है। दीदी के पास डैश के पत्ते थे। कैसे पत्ते थे? एक प्रकार के या तरह तरह के? तो तरह तरह के पत्ते थे, इसमें लिखेंगे तरह तरह, ठीक है। इसके बाद है कुछ पत्ते डैश गोल थे, यानी क्या थे? आधे या एकदम, यानी कि कुछ पत्ते एकदम गोल थे।
एक पत्ता डैश वाला था, डंडी वाला या झालर वाला? तो झालर वाला था। बच्चों ने पत्तों को डैश देखा, सूंघकर या छूकर? तो छूकर देखा। ठीक है, इसी तरह से इसे फिल करेंगे। निम्नलिखित प्रश्नों के उत्तर लिखिए। दीदी ने कहाँ से कहाँ तक की गिनती की? तो कहाँ से कहाँ तक की की? एक से पाँच तक। गिनती शुरू करने से पहले दीदी ने बच्चों को क्या करने के लिए कहा? क्या करने को कहा था? गोला बनाकर बैठने को कहा। ठीक है। पाँच बोलने से पहले ही लड़की ने क्या किया? तो लड़की दौड़ी और धड़ाम से बैठ गई। ठीक है। दीदी के पास किस किस आकार के पत्ते थे? लंबे, गोल, छोटे और बड़े, इस तरह के पत्ते थे। बच्चों ने किन किन रंगों के पत्ते देखे? तो लाल, पीला और कत्थई रंग का देखा। पत्तों को छूकर बच्चों ने कैसा महसूस किया? कोई पत्ता एक तरफ से मुलायम था, कोई दूसरी तरफ से खुरदरा था। ठीक है। इसके बाद है भाषा आधारित प्रश्न। एक से दस तक की गिनती शब्दों में लिखिए। ठीक है, तो शब्दों में लिखना है एक से दस तक की गिनती, तो ये गिनती आपको सीखना पड़ेगा। ठीक है, कि एक कैसे लिखते हैं और दो कैसे लिखते हैं। ठीक है, तो देखिए इस तरह से लिखेंगे, ए क एक, दो, दो में ओकार, ठीक है, दो, तो में दीर्घिकार नौ, तीन, च आकार र चार, प आकार ऊपर चांद बिंदु च पाँच, ठीक है, छ छ विसर्ग छ, सात, सौ में आकार तो सात, अ आठ, ठीक है, अ आकार आ ठ आठ, ठीक है, इसके बाद नौ, औकार होगा नौ में औकार नौ और दस सौ दस। ठीक है, तो इतना तक गिनती आपको याद करना पड़ेगा। ये जो भी है लिखा हुआ इसे आप अच्छे से अपने कॉपी में लिखिए और इसे याद कीजिए। ठीक है, उसके बाद है काला और गोरा उल्टे अर्थ वाले शब्द हैं। कोष्टकों में से उल्टे अर्थ वाले शब्दों को छांटकर रिक्त स्थान भरिए। ठीक है, तो देखिए जैसे कि है एक पत्ता, एक पत्ता तो अनेक पत्ते। अब यहाँ पे है कोष्टक है दिया हुआ, जैसे कि बहुत और अनेक क्या हो जाएगा, एक पत्ता का क्या हो जाएगा अनेक पत्ते, तो लंबे पत्ते, लंबे पत्ते का क्या हो जाएगा यहाँ पे छोटे या चौड़े, तो चौड़े पत्ते, इसमें लिखेंगे चौड़े। छोटे पत्ते तो क्या होगा इसका बड़े पत्ते।
सीधे पत्ते, सीधे पत्ते का टेढ़े पत्ते, ठीक है। बस इस तरह से आपको लिखना है इसे। तो ये चैप्टर आपका कंप्लीट हो चुका है। आपको कैसा लगा पढ़ के मुझे ज़रूर बताइए। अच्छा लगा हो आपको मेरा पढ़ाना तो मेरे चैनल NCERT the mind को लाइक सब्सक्राइब कीजिए और पास में दिए गए बेल आइकन को भी प्रेस कर दीजिए ताकि NCERT से रिलेटेड हर वीडियोज़ आपके पास समय से पहुंचती रहे। तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए bye, take care, thanks to watch my video.